Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज़। इसमें क्या होता है, ये कोई भी डिजीज़ हो सकती है सर्कुलेटरी सिस्टम की जो ब्रेन और हार्ट से बाहर होती है। इसमें जो है जितनी भी ब्लड वेसल्स होती हैं उनके रिगार्डिंग कोई भी उन पर इफेक्ट डाल रहा है, कोई भी डिसऑर्डर ऐसा है जो उन पर इफेक्ट डाल रहा है, तो वो क्या होएगा, पल-, पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज़। ठीक है, अब इसके पीछे क्या-क्या कॉजेज हो सकते हैं, तो जब हम 60 की एज को क्रॉस कर जाते हैं तो उसके बाद हमें ये देखने को मिलता है, अगर किसी को डायबिटीज़ मेलाइटस है, जिसको हम नॉर्मली बोलते हैं हाई ब्लड शुगर या लो ब्लड शुगर, अगर किसी को शुगर की प्रॉब्लम है तो वो एक केस हो सकता है। ब्लड क्लोट्स अगर किसी को ज़्यादा बनते हैं या किसी की आर्टरीज़ में इन्फ्लामेशन अगर ज़्यादा देखने को मिलती है या कोई इंजरी या ट्रोमा हो गया है कहीं पे भी आर्टरीज़ या ब्लड वेसल्स में, तो वो सारे क्या है कोज कर सकते हैं पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज़। ठीक है, रिस्क फैक्टर्स की अगर हम बात करते हैं तो अभी हमने पढ़ा कि जो ओल्डर एज के होते हैं मोर देन 50 ईयर्स या मोर देन 60 ईयर्स, उनमें ज़्यादा देखने को मिलता है। मेल जो है वो ज़्यादा प्रोन होते हैं। हिस्ट्री है अगर किसी को हार्ट डिजीज़ की, कोई स्मोकिंग ज़्यादा करता है, डायबिटीज़ जैसी किसी को प्रॉब्लम है, या फिर इंक्रीज बीपी यानी कि अगर हाइपरटेंशन की भी अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उन लोगों में ये ज़्यादा देखने को मिलता है। Pathophysiology की बात करते हैं तो हम क्या होएगा, इटियोलॉजिकल फैक्टर्स जो है वो कंट्रीब्यूट करते हैं डेवलपमेंट में, जो भी पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज़ होती हैं, डिसऑर्डर्स होते हैं, जो भी अभी हमने ऊपर, अ, जो भी हमने अभी ऊपर पढ़े हैं, जो भी कॉजेज़ है, इटियोलॉजी है, वो सारे क्या करते हैं और ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं ये चीज़ होने में। इसकी वजह से क्या होएगा, इटियोलॉजिकल फैक्टर्स की वजह से प्लेग जो है वो एक तरीके से क्या होएगा, कुछ ना कुछ जो है इकट्ठा होता रहेगा जो वॉल्स होती हैं हमारी ब्लड वेसल्स की वहाँ पे, या फिर हम कह सकते हैं कि प्लेग फॉर्मेशन हो जाएगा जो वॉल्स होती हैं, जिसकी वजह से पार्शियल या फिर कंप्लीट ऑक्लूजन होएगा, यानी कि वहाँ से आगे जो है नहीं जा पाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या होएगा, कैल्सिफिकेशन होएगा, जो भी हमारी मेडिकल लेयर होती है ग्रेजुअल लॉस करेगी, मतलब वहाँ पे आके कैल्सिफिकेशन होना शुरू हो जाएगा और जो इलास्टिसिटी है वो क्या होती जाएगी, ख़त्म होती जाएगी जो भी हमारी वॉल्स होती हैं। ठीक है, उसकी वजह से हमारी जो वॉल्स होती हैं वो वीक होती जाएँगी, वीक होएँगी तो वहाँ पे एनोरिज्म और जो थ्रोम्बस फॉर्मेशन है वो हमें देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से जो ब्लड सप्लाई है टिश्यूज़ तक वो इनएडिक्वेट हो जाती है और हमें साइन और सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। अब वो साइन एंड सिम्टम्स या फिर क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस क्या होती हैं, जो भी हमारे हेयर होते हैं लेग्स पे वो लॉस होने लग जाते हैं, उनका लॉस हो जाने लगता है, इम्पोर्टेंस देखने को मिलता है, जो सोर्स होते हैं वो होने लग जाते हैं पैरों पे, पैरों में बहुत ज़्यादा पेन रहता है, नमनेस, टिंगलिंग और वीकनेस आती है हमारे पैरों में। ठीक है, उसके बाद डायग्नोस्टिक इवेल्युएशंस की अगर हम बात करते हैं तो हम मेडिकल हिस्ट्री ले सकते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन करा सकते हैं, एंकल और जो ब्रेकियल इंडेक्स होता है यानी कि ए बी आई वो करा सकते हैं, एंजियोग्राफी यानी कि स्टडी ऑफ आर्टरीज करा सकते हैं, पूरी उसको डिटेल में स्टडी करा सकते हैं। ठीक है, एम आर आई करा सकते हैं, डोपलर अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, उसी के साथ जो ट्रेडमिल एक्सरसाइज टेस्ट है वो करा सकते हैं कि जो हमारे पैर वगैरह हैं उनमें अभी कितनी, अ, जो है कितना वो ज़्यादा पेन को सहन कर पाते हैं, कितना ज़्यादा जो है वो एक्सरसाइज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बारी आती है मैनेजमेंट की। तो मैनेजमेंट में हम एंटी प्लेटलेट्स दे सकते हैं। अभी हमने पढ़ा पढ़ा था कि अगर क्लोट्स ज़्यादा बन रही हैं, ठीक है, तो एंटी प्लेटलेट्स देंगे। उसके बाद एस्पिरिन, जैसे कि एस्पिरिन प्लस टिक्लोपिडीन या फिर क्लो क्लोपिडोग्रेल, ये सारे हम दे सकते हैं। उसी के साथ पेंटोफाइलिन दे सकते हैं जो हमारे ब्लड फ्लो को जो है इम्प्रूव करती है, उसको ठीक करने में हेल्प करती है। उसके साथ साथ सर्जरी में हम वस्कुलर सर्जरी करा सकते हैं या फिर एंजियोप्लास्टी करा सकते हैं। कॉम्प्लिकेशन में अगर हम बात करते हैं तो लॉस ऑफ लिम्ब हो सकता है, उसके बाद सीवियर पेन रहता है जो भी हमारी एक्सट्रीमिटी होती हैं, स्ट्रोक हो सकता है और जो पुअर वुंड हीलिंग है वो देखने को मिलती है।